फिर भी आप भी करता है तो उसमें थोड़ा बहुत उनको भी वेर करने के जुरूते हैं फरकार ने जो भी जवाब दिया है वो उसमें आवश्य करवाई जो भी होगी की जाएगी प्रेस्वन क्या बारा है डॉक्टर रागी नी बैठ जाएगी अध्यक जी मेरा सवाल बेसिक सिक्षयों मंत्री जी से था, कि क्या आप बताने की कृपपा करेंगे कि हमारे जो प्रात्मिक स्कूल हैं, ऐसे कितने स्कूल हैं जहां पे सिर्फ एक दो कक्षाए हैं और उनमें ही सारी क्लासिस चल रही हैं, तो उनका जवाब आया था कि जी हा हमारे यहां एक दो ही कक्षाओं में पूरी क्लासिस को चलाया जा रहा हैं, और ये जवाब स्वेम में ही जनता को बड़ा ठगा हुआ महसूस होता है अध्यक जी, और साती सात सिक्षा की इतनी सारी बाते हुई और उसके बाद भी जब एक दो कक्षाओं में ही सारी क्लासि को चला रहे हैं तो ये सरकार की तरफ से एक इस तरीके का भी प्रोजेक्शन है कि आप सिक्षा को लेके कितने जागरुख हैं, मैं आपके माध्यम से, मंत्री जी से जबकि उन्होंने अल्रेडी ये बता दिया है कि ना तो सरकार के पास बच्चों के लिए प्रॉपर इंफ भीशन गर्मी हो, चाहे वो थंडी हो, चाहे बरसाथ और अधिकार जगर की जो इमारते हैं वो जड़ज़र हो चुकी हैं, मैं माननी अब मंत्री जी से ये पूछना चाहूंगी, क्योंकि मुझे डेटा उपलब नहीं कराये गया है, सिर्फ जी हाँ बोलकर के बताये गया ह और उन ही एक दो क्लासे में सारी की सारी क्लासे को चलाये जाता है, तो मैं आप से पूछना चाहूंगी कि क्या आपके पास प्रॉपर डेटा है, कि हमारे पास प्रदेश में कुल इतनी कितनी स्कूल है, जहां पर हमारे पास जो इंफरा स्ट्रक्चर है, उसकी कमी है, एक दो या तीन क्लासेज में ही पूरा का पूरा स्कूल है जिसको चलाया जा रहा है। साथ ही साथ मैं ये भी पूछना चाहूंगी कि कितने प्राथमिक विद्याले हैं जिनके इमार्तों की जो सिचुवेशन है वो जरजर हो चुकी है उसका क्या डेटा आपके पास है और उसको आप कब तक ही करा देंगे और जब तक आप उसे ठीक करा रहे हैं तब तक के लिए बच्चों के लिए क्या वेकाल्पिक तो तोर पे कोई आपने सुविदा या कोई इंतजाम किया है क्योंकि उन बच्चों का जो समय है जब तक आपकी इमार्तों को बनाया जाएगा वो वियर्थ होगा और उसके साथ ही मैं ये भी पूछना चाहती हूँ कि आपके इंफ्र मानी अध्यक्ष महुदे मानी सदस ने विद्यालेओं में जो कक्षों को लेकर के अपनी चिंता जताई है वर्तमान में प्रदेश में बेसिक सिक्षा परिशद के जितने भी विद्याले हैं हर एक विद्याले में प्रदेश सरकार के द्वारा अमूल चूल परिवर्तन को लेकर के आया गया है मिशन काय कल्प के अंतरगत अगर हम 2017 से पहले की विद्याले की स्थिती को देखें और आज की 2017 के बाद के आज की विद्याले की स्थिती को देखें तो मिशन काय कल्प के अंतरगत 19 पेरामीटर्स पे आज हमारे परिशदी विद्यालेओं में अमूल चुल परिवर्तन हुआ और हर एक मूलबूत सुविधा के साथ चोड़ने की विवस्ता की गई हूँ हमारे विद्यालेओं में परिशदी विद्यालेओं में जहां बच्चों के लिए टॉलेट तक की विवस्ता नहीं थी क्लासरूम तो बहुत बड़ी बात है लेकिन बच्चों के लिए विद्यालेओं में ना पीने की पानी की विवस्ता थी ना टॉयलेट की विवस्ता थी आज हर एक सुविधा को परशदी विद्यालें में पहुचाने का कार्य हमारी सरकार के द्वारा पिछले पांच वश के कारिकाल में किया गया जहां तक बात है मानी सदस्य ने प्रशन उठाया कि ऐसे विद्यालें है जहां पे जरजर भवन है और जरजर भवन होने के कारण इसकी प्रक्रिया पहले से ही गतिमान है ऐसे जरजर भवनों को चिन्नित करके उनके द्वस्ती करण की कारवाई सरकार के द्वारा की जा रही है और बच्चों के लिए जो उन विद्याले में जरजर भवन थे तब तक के लिए वेकल्पिक विवस्था भी कही गई है बच्चों के पटन-पाथन का तार कही पर भी बादित नहीं हो रहा है और ऐसे जितने भी विद्याले हैं प्रदेश बर में क्योंकि कई जगाओं पे ऐ आखर एक कमरों में मेरे पास संक्या है प्रदेश बर में जिन पे आगे भी अभी कारवाई की जा रही है प्रदेश बर में लगबग 823 अभी ऐसे हमारे विद्याले हैं जो हमारे एकल कक्ष में चल रहे है और ये 8107 हमारे ऐसे विद्याले हैं जो दो कक्ष में चल रहे हैं लेकिन इन विद्यालों में छात्रों की संख्या बहुत कम है और पठन-पाठन का कार किसी तरह से बादित नहीं हो रहा है लेकिन वहा अधिक से अधिक, 90% से भी अधिक हमारे विद्यालेओं के इनके सारी 19 पैरमिटर्स पे पूरा कर लिया गया है, आने वाले समय में इन सारी चीजों को भी पूरा करके हम सिक्षा के बैतर इसतर को प्रदान करने में अपना पूरा योगदान देंगे। पैरमिटर्स पे हमारी सरकार और आपकी सरकार में जमीन आस्मान का फरक आ चुका है, अगर हम प्रात्मिक सिक्षा के विद्यालों की बात करें, तो क्या सरकार इस बात पे राजी होगी, कि हम एक कमिटी का गठन करके जिसमें हमारे मेंबर्स पक्ष के भी हो और विपक्ष के इसको यहां पर रखा जाए और यह सिर्फ आलोचिना का विशे नहीं है यह बेटमेंट की तरफ हमें लगता है कि सरकार को यह कदम आगे बढ़ाना चाहिए एक कमिटी का गठन करना चाहिए मैं माननी मंत्री जी से चाहूंगी कि यह इसका उत्तर दे साथी साथ जो भी अध्यापक हैं जो टीचर्स हैं जो तैनाथ हैं उनको हेल्थ या मेडिकल फैसिलिटीज नहीं उपलब दे तो मैं माननी मंत्री जी से उसका भी अनुरोध करूंगी कि जिस तरीके से बाते विभा प्रवाइट किया जाता है यहां पे भी कैशलेस हेल्थ इंशॉरेंस की सुविधा को प्रवाइट किया जाए यह दो क्वेस्टिंज के लिए पुछा है और सर साथ ही साथ कमिटी के लिए भी एक मिले मैंनिय देख जी अग्ष ना जवाब ने अरे आप जबर्वश्ति खड़े हो जाते हैं आप हर कोश्टन ना करगे हो जाते ना है अरे जो जिसे का आप इतने जाबरू का एज प्रष लगाएगा ना बैठी है आपको मन्तरी झी खड़े हैं मंतरी जी का ख़ड़े हैं एक बा काबले में बहुत बहतर सुधार हुआ है माने बाट लेकिन हमने ये नहीं कहा कि सब कुछ ठीक हो गया सब कुछ ठीक हो गया नहीं कहा सुन लीजिए ने ने ली दिर दी दूसरी बात ज्याए कि अगर ये और ये लोगों को इस बात का ऐसास भी है ऐसा नहीं है कि जो आप कह रही है मानिए सदस्या पहले के मुकाबले में मानिवर हमने एक लाख चौतिस जार स्कूलों से ज्यादा काया कल किस में कारकरम के अंतरगात उनको जबर्दस सुधार किया है मानिवर और यह बात ग्रामीट छेतर में पब लिकिन मानिवर यह बिल्कुल सही है कि अभी बहुत कुछ करना बाकी भी है हम यह बांते हैं इसलिए कमेटी की आवशक्ता नहीं है मैं खास तोसे इसी बात को कोट करने एक ख़़ा हुआ हूँ और आगे भी आगे भी सरकार की मंशा यह है कि हम हर तरह से बेसिक सिक्षा को जितना सुधार कर सकते हैं उत्ता करेंगे मानिवर डॉक्टर पल्लिवी पटेल डॉक्टर पल्लिवी पटेल प्रशन के तेरा डॉक्टर पल्लिवी पटेल